CCA की और वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं जी बहुत बड़े मारजनसी दर से फइट करती चलेगी उपर से चलेगी कम से कम नकुड से पचीन जार से अगही दिकल के चाहिए किया थुझार में किसान हमीर हो जाए का यह तो एक लोली पो फेन का यह तो एक इनका सिस्टम को यह है कि दो अजार रुपेद देदो और इनसे ओट ले लो एक जना क एड ही होना है अका一 कजार उनित फरी इसके परिवार का पिछहनाव से चुना उलड़ता रहा है इसके मतदान अगर हर बर के देखे जाएं और इस बार क जनाउ है कहीं अगय परत्यासी प्रत्यासी के चैरी की लोगप्रियता ज्यादा है ahead CCA में आपका स्वागत है हम अब ही केराना लोकसभा सीट की सहारनपूर जिले की नकुड विधान साभा जो है वो भी केराना लोकसभा सीट में आता है वहां अभी हम ढाईकी गाओं में हैं लेकिन यहां गाओं के यहां गाओं में अलग-अलग जगा से लोग आए हुए हैं, आएए बात करते हैं और समझते हैं कि क्या यहाँ पर महौल है, मैं आप से शुरू करते हैं साब, आप से शुरू करें, जी, आपका नाम साब, निरिच परदान, खेड़ की से, आप खेड़ की गाउं से, मुझे तब परदान बताईए चुनाव आ रहा है एक तरफ तो पिछली बार तो लगभग एक बार गड़ था ये एक तरफा वोट गंगों में काफी हद तक वोट बहुत बड़ी संख्या में तो भाजपा और प्रदीब जी पर गई थी क्या इस बार भी लगभग वही कुछ होने वाला है या कु पिछले बार चोदरी पार थोड़ा शूड़ा संध ब्यट्ठ था अब गार एक तरफासंजी जो मारी परताशी है हमारी सांसद हिनानि लाग़े जी तो बन चुकी है होशेत आपके अब हमारी तरफ से घोशीट है जी बहुत बड़ेitter शीप गोशेत है आट जी बहुत कम से कम नकुड से पच्छिस-30 जार से अगही अगई दिकल के चाहिए। ये बताईए कि नकुड में गंगो में क्या बदला है इतना जादा एक तो चादरी इंदरसन्टी तो हैं ही क्या प्रत्याशी से भी नाराजगी है, सरकार से भी नाराजगी है। प्रत्यासी से नालाज कीए तो अंता ही ने अंग हैं और किसीburger दुख शुक मैं किसी मैं तो खास को रहा हैं तो गुझ्र बराधरी से था था कुझ्जर पति पूसलिमॉक से भी गुझ्र मुस्लिमॉकुन प्रधिप laborator जो है किराना इसमें तीन विधानसाबाई तो शामली में पड़े हैं अब वो तो खेर यहां से थोड़ा दूर भी वहां पर भी लोगों की यही शिकायत है कि प्रदीब जी नजर नहीं आए पांथ साल लेकिन आप तो नकुडगंगो वाले हैं आप तो बिल्कुल उनके पड बेड़ी नगुड़ विधानसाबा से आप गाउं बेड़ी से जी विकाज जी बताईए आपके गाउं में क्या माहौल है इस बार जब तक तो माहौल बहुत कुछ बदले हुए था लेकिन अब जो चोधरी साहब का आदेश हुआ मैरे तो पार्टी भी चोधरी साहब है प उनके आदेश के आने के बाद हम दिननात अपने मैनत में जुट गई सभी साती और बहन इकरा जो है लोग तो कहते है कि सांसद बनेगी या क्या होगा लेकिन हम यह कहते है कि इकरा बहन सांसद बन चुकी है जब से चोधरी साहब का आशिरवाद उन्हें मिला है आप मान र सांसद साहब है परदीब चोधरी जी उनको निर्दे ले चुनाओ डालो और चोधरी साहब को निर्दे चुनाओ डालो यह तो करना लोग सभा की बात है अगर विदान सभा भी चुनाओ डाले तो परदीब को जो है दह हजार ओट भी निर्दे लिए यह तो उन्हें पालि कि एक बड़ा सेक्शन है जो नहीं किसी की सुनता है कि भी हम तो कमल पर वोट दबाएंगे भाजपाप पर वोट दबाएंगे आप किसान है मैं किसान हूँ तो ये बताईए कि 10 सालों में खेर एक बहुत बड़ा किसान अंदोलन भी हुआ तेरा महीने दिल्ली की सरहदों पर और किसानों की काफी शिखायते रही लेकिन मोदी जी ने वादा किया था कि आए दूगनी कर देंगे किसानों की 14 दिन में गन्ना भुक्तान होगा और ये भ सारी चीज़ों को देगे किसान संबान ने देखी बाद में आपसे बात बता हूँइगा क्या है किसान हॉमिर हो जाए ये तो एक लोली पो फें का इनका इनका सिस्टम को यह है कि दो आजार रुपे देदो और इनसे ओट ले लो rigtी क्या उए प करदे का अे हुआ है जों को हिस और प्रट सिफेयर समय और यह थे रड़ेक्व पूरेश नहीं मैंने जेरे हुआ हम पूरी हो जों जिए जोए ना क्याए जाद्या लिए उन्यृ पूरी हो जीए गरागा तीन यृनिट से सात्य यृनिट कर दी तो उससे याद है कि वो कर देजी उन्होंने है आप कहा रहे हैं पांच सुरूप है गर मिल भी रहे हैं लेकिन खर्चे उससे दस गुना ज़ादा आपके उड़े गाए जी साब आप बताएं आपका नाप मेरा नाम विशार डाई की आप डाई की गए उससे ही है जी बताएं कहां आप क्या सोच रहे हैं इस बार अगर मैं पूछ सकता हूँ आपको क्या लगता है गाउं का क्या महुल है लेकिन अपना बताईए पहले मेरा खुद का विचार तो जो है जी इकरा की तरफ है और गाउं का महुल तो आप भी गूम रहे हैं और भी पतरकार गूम रहे हैं महुल खुला हुआ है यह हमारे गाउं का ही नहीं जितने भी गाउं लगभग कैराना लोक सभा के अंदर आते हैं सभी गाउं का महुल खुला हुआ है और दीख भी रहा है क्योंकि चुनाओ जो होते हैं, चुनाओ का महोल जो प्रोग्राम होते हैं वो बता देते हैं, किस पक्स के प्रोग्राम कैसे हो रहे हैं, किस पक्स के प्रोग्राम कैसे हो रहे हैं, तो इस पस्टिकरन पहले ही हो जाता है कि कौन प्रत्यासी किस दोड में है, और यहां पर दो प्रत्यासी के चेहरे की लोगपरियता ज्यादा है जिस तरह पिछली बार मानिवर परदीप चोधरी जी की लोगपरियता थी परत्यासी के रूप में हर्स था बहुत ज़्यादा खुसी थी लोगों को और हमारे गाउं से खुद ऐसा महलूल हो था जैसे बूद कैप्चर हो कहराना परिवार, हसन परिवार की बहुत ही कम वोट थी जिनने हम कहीं गिंती भी नहीं कर सकते हैं और MP साल को बहुत ज़्यादा वोट में थी इस बार परत्यासी की लोगपरियता को देखते हुए मोहल चेंज हो जबा आप कहां गए थे 2019 में हम कहां गए थे हमने पुद परत्यासी की लोगपरियता को देखते हुए उसको काबिल होते हुए देखिया कि मतलब हमारा परत्यासी बहुत अच्छा पड़ा हुआ है है बहुत सिक्षित है उसको देखा है तब ही लोगों की भावनाई बदली है और लोगों के मन बहुत अच्छी वोट निकलेंगे तो ऐसा क्या इस बार क्या एक मतलब पिछली बार तो हम मान के चल रहे थे कि मोदी लहर है ना क्या इस बार लहर से जादा लोग अपने स्थानी प्रत्याशी को देख रहे हैं कि एक फरका है लहर तो होती ही है लहर में कुछ लोग होते हैं पर लेकिन जो विदान सभाई होती है ना यह मतलब देखते हैं कि कोण व्यक्ति हमारे काम आएगा क्योंकि मोदी जी पे लोग महां काम लेके नहीं जानेगे पकड़ना तो उने प्रत्याशी को ही है तो ठानी अप प्रत्याशी बहुत है प्रत्याशी को देखकर ही मोहल ब प्रत्याशी बहुत अच्छे काम कर रहे हैं आपका नाम साब पंजाब चोधरी रादोर रादोर के हैं ठीक है मुझाब चोधरी जी बताइए इस बार चुनाव आने ही वाला है अब जादा दिन नहीं बचे आप क्या सोच रहे हैं जो पिछले आठ दिन में था वह आज न कोई धरातल पर एक्टिव नहीं था इतना पर चुनाव काफी ठंडा भी लग रहा है मतलब पिछले 2019 के मुकाबले तो वह डोल डमाके नहीं हो रहे हैं वह डोल डमाके नहीं है साइलेंट चुनाओ इस बार जो पिछले आठ दिन से अब परिस्तिती बनी है वह थोड़ी त परिवार के समर्थ काफी संक्या मैं चोदरी इंदर सेंट चोदरी उदर सेंट सर्वगे चोदर एसपाल सिंखे नहीं आई ठी उनके अकोरडिंग यहां पे बड़ा इफैक्ट डालते अपने खासकर रोट पे यहां पे बीजेपी वर्षीज चोदरी परिवार नहीं की चोदरी परिवार जादे इंपोर्ट है चोदरी साथ इस बार क्योंके बोल दिया रोने स्पाश्ट रूप से कि अधा चुनाव का महल अलगी है और आने वाला आट दिन में और की लिए हो जाएगा कि क्या रहे है चलिए जी आप आप कहां से हैं साब मैं रविंदर ढाइक हैं आप क्या यहां पर गाओं में माहल बन रहा है अधी चुना नहीं तो यह जी झेखो परिक्षित के साथ हैं परिक्षित इंदर सेंगे सो परसंट परसंट परिक्षित उनका तो यही अभी इशारा है कि जोजरी इंदर सेंट जी के साथ हैं जहां उनका इसारा आएगा उधर ही जाएगे फिलाल इशारा एकरा के लिए आ चुका है आपका चुका है आपका नाम जी नौजवानः नोजवान है आप ही डायकी से हैं के या उमर हो गए आपके मेरी उमर करीхन बताएएब क्या इस भार चुनाव में मन कर रहे हैं दूसरी बार वृट कर रहे हैं जी मन तो यही है संसद के खिलाब क्योंकि उन्हें कुछ काम ने कि आज तक गाउं में और जो है जो विकास कर बात करागा हम उसके साथ जाएंगे प्रदीब जी तो लेकिन अब हमारे शामली के जो तीन सीटे हैं वहां तो एमपी साब से चलो लोग नराज हैं लेकिन यहां नकुडगंगो के तो खुद हैं यहां तो खरीब हैं आपके परडोसी हैं आपको क्यों यह शिकायत है कि वो नजद नहीं आ रहे हैं आज तक गाउ करें उनीकेखापके हैं आप क्यों मतलब इतने नराज हैं नराज है है कुछ काम करें नहीं 95% गाउं ढाइकी से अनने मिल पैट करेंगे और उसके बाद में काम ने कर रहें गाउं मैं किसी के मरने जीने मैं कहीं हुआ है तो तो इसलिए नराज हैंसे बडार खाप से भी ल अबी और डाइकी गाओं में हैं अभी और चुनाफ का महौल बदलते जा रहा है अभी कई सारे लोगों का रुक खास कर कि यहां नकुडगंगों की सीटों पर चौधरी इंदर सेन ने जो पिछले दिनों में सपश्टी करण की है कि वो एकरा हसन का समर्थन कर रहे हैं चुनाफ में उसके बाद शायद चुनाफ का रुक एक नया मोड ले रहा है कम से कम इन दोनों विधान सभाव में सी सी ए के साथ आप लोग जुड़े रहे हैं।